सर्वप्रथम तो हम लोग स्टेशनों पर बहुत फ्रीक्वेंट अनाउंसमेंट्स कर रहे हैं, इसके बारे में जानकारी दे रहे हैं सभी पैसेंजर्स को और कोशिश ये कर रहे हैं कि कोई पैनिक की स्थिति उत्पन्न ना हो, क्योंकि इसके बारे में कुछ गलत जानकारियाँ भी इधर उधर सोशल मीडिया पे एक्सचेंज हो रही हैं। तो हमारी कोशिश है कि कोई अनावश्यक रूप से कोई भय में ना रहे। जो सही जानकारी है हेल्थ मिनिस्ट्री की तरफ से, जो जानकारियाँ मिनट टू मिनट मिल रही हैं और एक डैशबोर्ड भी बना दिया गया है भारत सरकार की तरफ से, तो वो जानकारी हम लोग सोशल मीडिया के माध्यम से पैसेंजर्स को पहुंचा रहे हैं। हमने कई पोस्टर्स वगैरह भी लगाए हैं सभी स्टेशनों पर। एक हेल्प डेस्क भी हम लोगों ने चालू किया है भोपाल स्टेशन पे, जो स्टेट गवर्नमेंट की मदद से हम लोग उस पर यदि किसी को कोई सहायता हो पैसेंजर को तो वहाँ हम प्रोवाइड कर रहे हैं। ट्रेन्स में हम लोग सैनिटेशन कर रहे हैं, सारी सारी सारे के सारे कोचेज़ हम सैनिटाइज़ कर रहे हैं, उसमें उसमें स्टीम क्लीनिंग कर रहे हैं और जो रिकमेंडेड केमिकल्स हैं, सेफ केमिकल्स, उसके द्वारा हम पूरी साफ़ सफाई करवा रहे हैं। और ये सारी नॉर्मल कोर्स में भी ये सभी एक्टिविटीज़ चलती रहती हैं, लेकिन इस थ्रेट की वजह से अब ये बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी पे की जा रही हैं।
हेल्प डेस्क की बात करें या कियोस्क की बात करें तो उस दिशा में किस तरीके से काम किया जा रहा है?
हेल्प डेस्क हमने भोपाल स्टेशन पे राज्य प्रशासन की मदद से हम लोगों ने वहाँ पे चालू की है, क्योंकि देखिए, जो अगर मान लीजिए कोई केसेस होते हैं, कोई एस्टेब्लिश होते हैं, तो वो बेसिकली ज़िले के अस्पताल में ही वो उसका फाइनली डायग्नोसिस होगा। तो इसलिए एक तो वहाँ पे हम हेल्प डेस्क, और दूसरा अगर वहाँ से हमें ऐसा लगता है कि हमारे स्टाफ को या किसी भी पेशेंट को हमें रेलवे अस्पताल में शिफ्ट करना है या कोई फर्दर उसमें इन्वेस्टिगेशंस करना है, ट्रीटमेंट करना है, तो हमने उसकी सुविधा भी बना रखी है। रेलवे अस्पताल में एक आइसोलेशन वार्ड बना लिया है और हमारे सारे डॉक्टर्स रेलवे के, इन लोगों को स्पेशली ट्रेनिंग दी गई है इस वायरस के थ्रेट को टैकल करने के लिए।
सर, हम देखते हैं कि पब्लिक गैदरिंग बहुत ज़्यादा होती है रेलवे के अंदर और सभी लोग अलग अलग जगहों से ट्रैवल करते हैं, तो बीच के जो स्टेशन है उनको कैसे मतलब ऑब्जर्वेशन में लिया जा रहा है?
जहाँ पे हमारी गाड़ियाँ रुकती हैं, जैसे हमारे मंडल में बीना, इटारसी वगैरह में जो गाड़ियाँ रुक रही हैं, वहाँ पे भी ये जो साफ़ सफाई वाला काम है वो विशेष रूप से करवाया जा रहा है। जहाँ पे जैसे इटारसी में हम लोग दोबारा से जो हैंड रेल्स हैं या बर्थ्स हैं या टॉयलेट्स हैं उसमें सैनिटाइज़ कर रहे हैं। वहाँ पे हम इस प्रसार माध्यम के जरिए लोगों को ये भी बता रहे हैं कि एक जगह पे बहुत पास पास जमा ना हो और भीड़ भाड़ ना करें, और क्योंकि भीड़ में ये होता है कि संक्रमण का चांस बढ़ जाता है। दूसरा ये है कि जो एसी कोचेज़ हैं उसमें चूँकि ब्लैंकेट्स और कर्टेंस लगे होते हैं, जो कि रोज़ के रोज़ धुलना संभव भी नहीं है और नहीं धुल धुल धुलते हैं, तो उनको हम लोगों ने अभी एहतियातन हमने उनको टेम्परेरीली विड्रॉ कर लिया है, हटा लिया है।
और उसकी जगह हम लोग थोड़े एडिशनल बेडशीट्स दे रहे हैं और पैसेंजर से हमारा हमारी रिक्वेस्ट है कि वो सफ़र करने के पहले अगर अपने साथ में ज़रूरत हो तो एक आध कोई गर्म कपड़ा या कोई ओढ़ने की चीज़ अपनी स्वयं की जो सेफ़ हो उन्हें लगती हो वो भी रख लें। ताकि और टेम्परेचर हम लोग उन एसी कोचेज़ में 24-25 डिग्री मेंटेन कर रहे हैं, जिससे ज़्यादा लोगों को ठंड भी ना लगे और गर्मी भी ना लगे। तो ये एक और प्रिकॉशनरी मेजर है कि किसी को संक्रमण ना हो।
Sir prevention better than cure तो क्योर के लिए मतलब किस तरीके से रेलवे जो है लोगों को जागरूक कर रही है?
क्योर के लिए हमारे पास हम लोगों ने अपने रेलवे अस्पताल में एक तो सुविधा जितनी पर्याप्त जितनी ज़रूरत है उतने बेड्स और आइसोलेशन वार्ड और दवाइयाँ ये सब चीज़ें तो अरेंज कर ही ली हैं।
जी।
उसके अलावा रेलवेज़ के पास चूँकि इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत है तो हमारे पास ट्रेनिंग स्कूल्स हैं, रेलवे इंस्टीट्यूट्स हैं, यहाँ पे जगह बहुत है हमारे पास में, तो हम लोगों ने ये एरियाज़ आइडेंटिफाई कर लिए हैं जहाँ पे यदि क्वारंटीन करने की ज़रूरत पड़े पैसेंजर्स को या हमारे स्टाफ को, तो वहाँ हम वो सुविधाएँ उपलब्ध कराएंगे।